मार दिये तीन कमांडर हमास का बदला लेगा तुरकी क्या तुरकी के राश्पती, रेजिप, ताइप, अर्दुआन, हमास के तीन कमांडरों की मौत का बदला इसराइल से लेने जा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि तुरकी ने इसराइल से दो टूक कह दिया है कि वो फिलिस्तीनियों के नरसंगार का बदला हर हाल में लेगा। जरा गाजा पट्टी का ये वीडियो देखिए। फिलिस्तीनियों के एक शिवर पर जबरदस एर श्ट्राइक इसराइली से नाने की है। इस आठ सेकंड के वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कुछ लोग तंबु आले शिवर में अंदर की ओर जा रहे हैं। तब ही एक मिसाइल उनके उपर आकर गिरती है और मौके पर मौग पर मौजूद हमास के लड़ा के मारे जाते हैं। हम आपको एनिमेशन के जरीए पूरी खबर समझा देते हैं। ज़्यादा लोग ऐसे भी मारे गए जो शिवर के आसपास मौजूद थे। इसराइली सेना का दावा है कि इस हमले में हमास का कमांड सेंटर भी तबाह कर दिया गया है। जहां से पूरे घाजा में हम लोगो को कंट्रोल किया जा रहा था। अब आप हमास के उन तीन कमांडरों के नाम भी जान लीजिए जिनके मारे जाने से तुरकी बुरी तरहां से बदला लेने पर उतारू हो गया है। इसराइली सेना के दावों के मताबग दख्शिनी घाजा के रफा में हमास के तेलल सुल्तान बटालियन के कमांडर महमूद हमदान और उनके साथ ही मारे गए हैं। पिछले 48 गंटे में इसराइली सेना के हमले में घजापटी में सरसफ से ज्यादा लोग मारे गए हैं जिन में लगबग एक दरजन के करीब हमास लडाके और उनके कमांडर मारे गए हैं सबसे ताजा हमले में इसराइल ने 27 फलिस्तिनियों को मार डाला है खान यूनुस की एक इमारत में 13 लोग मारे गए हैं इसराइली हमलों से सुरक्षित माने जाने वाले अलमवासी कैंप में इसराइल सेना ने सबसे भी शणामले किये हैं दावा किया गया है कि इसराइली सेना के इस हमले में हमास की हवाई काई के प्रमुक समर इसमाइल गादर अबूद दुक्का, हमास के सैन्ने खूफिया मुख्याले के प्रमुक उसामत ताबिश और हमास के एक टॉप कमांडर एमान मबो को मार दिया गया है मिडल इस्ट की मीडिया के मुटाबिक इसराइल नेल मवासी में अमेरिका निर्मित एमके 84 बमों से हमला किया है 907 किलो के अमेरिकी एमके 84 बमों से ही अमास के तीन कमांडर मारे गए हैं इसराइल गजा की तरह ही अपने लड़ा को इमान मिसाइल टैंक और बक्तरबंद वाहनों से पूरे वेस्ट बैंक में जबरदस्थ हमले कर रहा है इदर तुर्की शुरू से ही इसराइल को चितावनी दे रहा है कि वेस्ट बैंक को घाजा बनाने की जरा भी भूल मत करना वन्ना तुर्की चुप नहीं बैठेगा वे इलाच बूलमाद इचिन ओलन हर मासुमून सॉरू इसराइल व बैज बस्तेक्चिलेश इसराइल वे यकिन दुख बावावारिना साइब से बिक्ताव नहीं है तूमिन एत मतवय 27 माय शजखल एका अमेरिकानित अबकर शोब लाद्गी शहामस अद लर्ग जदे दवथ बसर्बनोतो वो अफिलो लो शलाख नציג लशिखोत बदोगा वलखन इता लगाट दोग लफनोट था कि अमेरिका इसराइली हमलों को रोकने के लिए कुछ ना कुछ जरूर करेगा लेकिन अमेरिका ने उस वक्त अपना असली चहरा तुर्की को दिखा दिया जब अमेरिकी राजपती जो बाइडन ने दो टूप कह दिया वेस्ट बैंक पे इसराइली हमले में मारी गई तुर्की अमेरिकी महिला आईसे नूर अगजी ईगी की मौत महज एक इतिपाक है वो गलती से हमले की ज़द में आ गई यानि अमेरिका और तुर्की की दोहरी नागरिकता रखने वाली महिला एकजी ईगी की मौत पर राश्टपती बाइडन ने इसराइल को ही क्लीन चिट दे दी 6 सितंबर को मारी गई अमेरिकी तुर्की महिला आईसनूर एकजी ईगी कोच 6 सितंबर को उस वक्त इसराइली सेना ने सिर में गोली मार दी जिस वक्त वो फिलस्तीनियों के पक्ष में प्रोडशन कर रही थी इसराइल के खुंखार हमलों पर अमेरिका के दोहरे माब डंड को देख कर ही तुर्की अब इसराइल के खुल कर जंग के मैदान में कूट पड़ा है कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तुर्की के हजारों सैनिक, टैंक, तोप और लड़ा कोई मान जंगी तैयारी करने लगे हैं अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या तुर्की सैनने तोर पर इतना ताकतवर है कि तुर्की के इस्तानबुल से इसराइल की राजधानी तलवीव पर हमला कर सकता है जानकारों के मताविक इसराइल के तेलवीव से तुर्की के इस्तानबुल की दूरी लगबग 1200 किलूमीटर है इतनी दूरी तक तुर्की आस्मान से इसराइल पर अपने घातक TV2 ड्रोन, फाइटर जेट और मिसाइलों से हमले कर सकता है पहले आप ये जान लीजे कि तुर्की और इसराइल की सेन्ने ताकत में कौन बाजी मार रहा है ग्लोबल फायर पावर 2023 की रिपोर्ट के मताबिक 145 देशों की सेन्ने रैंकिंग की सूची में तुर्की 11 स्थान पर है वहीं इसराइल इस सूची में 18 नमबर पर है यानि तुर्की यहां इसराइल पर भारी साबित हो रहा है तुर्की के कुल सेनिकों की संक्या 7,75,000 है इसमें 2,00,000 रिजर्फ सेनिक भी शामिल है वहीं इसराइल के कुल सेनिकों की संक्या 6,44,000 है इसमें रिजर्फ सेनिकों की संक्या 4,65,000 है तुर्की की सेना में कुल टैंकों की संख्या 2,239 है वही इसराइली सेना में टैंकों की संख्या 2,200 है तुर्की की सेना में कुल आर्मर्ड वेहिकल की संख्या 1,12,476 है वही इसराइली सेना में आर्मर्ड वेहिकल की संख्या 56,290 है तुर्की की सेना में खीच कर ले जाने वाली तोपो की कुल संख्या एक हजान नौसो औरतेस है तो वही इसराइली सेना में इन तोपो की संख्या सिर्फ तीन सो है तुर्की की सेना में कुल रॉकेट आर्टिलरी की संख्या पांसो सोला है वही इसराइली सेना में टोड आर्टिलरी की संख्या 300 है इसराइली वायू सेना में कुल विमानों की संख्या 601 है वही तुर्की की वायू सेना में कुल विमानों की संख्या 1065 है वही इसराइली नौसेना के पास कुल नौसा निक्पोद की संख्या 66 है तुर्की की नोसेना में 16 फ्रिगेट शामिल है, वह इसराइल के पास एक भी फ्रिगेट नहीं है तुर्की के पास कुल 205 लड़ा को विमान है, उन में एक भी हमलावर विमान नहीं है वह इसराइल के पास 241 लड़ा को विमान, 32 हमलावर विमान है दो साल में खत्म होगा इसराइल ट्रॉम्प की भविश्यवानी आपनों को देखकर साफ कहा जा सकता है कि इसराइल की तुलना में तुर्की सेनने लिहाज से जरा भी कमजोर नहीं है इस वक्त तुर्की, मिसर, एरान, लिबनान और सीरिया जैसे देशों को एक जुट करने में लगा है उदर रूस के राश्टपती, पुतिन और तुर्की के राश्टपती, अर्दुआन, गाजा, लिबनान और सीरिया पर हो रहे इसराइली हमलों को लेकर कैई गृप्ट प्लैन बना चुके है दावा तो यहां तक किया गया है कि नेटो के कैई देशों को पुतिन ने अपनी तरफ ला लिया है पुतिन के इस मिशन को पूरा करने में तुर्की का भी बड़ा हाथ माना जा रहा है नेटो देश होने के बावजूद तुर्की के संबंद रूस से जबरदस्त है यही वज़ा है कि तुर्की रूस के इशारे पर इसराइल को गंबीर चेतावनी देने लगा है एक तालिस हजार के करीब अब तक फिलिस्तीनी मारे जा चुके है आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त अमेरिका में राश्टपती चुनाओं में गाजा युद और पूरे मिडल इस्ट को लेकर पूर्व राश्टपती डॉनल्ड टरम्प और वर्तमान में अमेरिका के उपर राश्टपती कमला हैरिस के बीच बहनकर जुबानी चंग चल रही है टरम्प ने तो दो टूप कह दिया है कमला हैरिस इस्राइल से नफरत करती है और अगर कमला हैरिस राश्टपती का चुनाओ जीत गई तो दो साल में इस्राइल का वुजूद खत्म हो जाएगा पब्लिक डिबेट में टरम्प का ये हैरान करने वाला बयान इस्राइल के लिए कंभीर खत्री की घंटी है इस्राइल के बयान से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसराइल घजा यूद में बुरी तरह से फज़ गया है अब तो नेटो देश तुर्की भी इसराइल से दूदो हाथ करने को तयार है अब ऐसे हालात में भी इसराइली सेना घजा से लेकर वेज़ बैंक तक ताबर पूर्ण हमले कर रही है इधर खबरें ये भी आ रही है कि नेतनियाहू ने अपने टॉप कमांडरों कुरूस साब समझा दिया है कि अगर हम सीस्पायर करते हैं इसलिए इसराइली सेना ने पिछले आठ दिनों से घजा और वेज़ बैंक